जय श्री राम किसान मित्रों, आज हम चर्चा करने जा रहे हैं मक्का की। मक्का की चर्चा नहीं करेंगे, हम मक्का की खेती कैसे करते हैं उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा पूरी जानकारी। बस हम यहाँ पर इतनी सी चर्चा कर रहे हैं जो आपको लिस्ट दिख रही है, बस इतनी टू the point यहाँ पर सारी बातें करेंगे। तो आइए अब खेत में चलते हैं। तो हम पहले बुआई के समय की बात कर लेते हैं। तो बुआई का समय तो वैसे एक्चुअली में होता है कि ये पूरे साल बुआई जाती है, बस जो पूरी गर्मी होती है भर शोर, उस समय पे इस मक्का को नहीं बोते हैं, क्योंकि समय पे खाने वाले हमको गिराक नहीं मिलेंगे तो हम उस समय पे हमें रेट अच्छा नहीं मिलेगा। अब हम यहाँ पे मिट्टी की बातें कर लेते हैं। तो मिट्टी इसमें ऐसा कुछ नहीं पर्टिकुलर, आपको लाल मिट्टी है, काली मिट्टी है, थोड़ी गलत मिट्टी है, उस तरह किसी भी तरह की मिट्टी में आप ये खेती बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। यहाँ पर हमें बीज प्रति एकड़ तीन किलो से ले जाके चार किलो तक लगेगा। मैं अब आपको दिखा देता हूँ कि जो हमें बीज कितनी दूरी पे लगाना है यहाँ पर, और पाची वापस से रोग से रोग की दूरी कितनी
और पे यहाँ पर एक जगह एक ही मक्का रखनी है आपको, और मक्का से मक्का की दूरी कम से कम डेढ़ फीट होना चाहिए, जिससे हमारा फल है बहुत ही अच्छा फल मिलेगा उसमें हमें।
और जो हमारी नाल से नाल की दूरी, गरड़ से गरड़ की दूरी, वो हमें चौबीस इंची रखना है, जिससे क्या है कि उत्पादन बहुत अच्छा मिलेगा और पूरी तरह से हमारी मक्का में हवा भी लगती रहेगी। यहाँ बीज हम इधर एक साइड पे रख रहे हैं पूरी लाइन में, और अगली लाइन में वो भी उसी उसी तरह से इस इस साइड पे रखना है हमें। अब ये ऐसा क्यों है, यहाँ बीज तो हम बीच में भी रख सकते हैं, पर बीच में इसलिए नहीं रखना है कि जब हमारा पौधा कम से कम डेढ़ फीट का हो जाएगा तो उस पर हमें कुछ इस प्रकार से उसे फावड़े से या फिर जो हल आता है उससे हमें गार चढ़ानी है, कुछ इस प्रकार से मिट्टी ऊपर करनी है। अब ये मिट्टी ऊपर इसलिए करना है कि जब हवा चलती है तो मक्का की हाइट बड़ी हो जाती है, जिससे वो उसको नीचे गिर जाएगी, वो ये उसका सपोर्ट पूरा करेगी, मिट्टी पकड़ के रखेगी दोनों साइड से।
जैसा कि आप देख सकते हो हमारी मक्का इतनी बड़ी हो चुकी है, काफ़ी अच्छी हाइट ले लगी है। इसमें बहुत आसानी से हम खरपतवार नियंत्रण कर सकते हैं। अब आप देख रहे हैं यहाँ पर हमने इसमें डौरा चला दिया है, तो ये जो बीज का पूरा खरपतवार इसमें चारा हुआ है वो निकल गया है। और अब इसके पश्चात हमें, मैं आपको आगे दिखाता हूँ कि किस प्रकार से हमारे डोरे में नीचे एक पल्ली कट्टा बांध लेना है और इसमें हमारी मिट्टी भी चढ़ जाएगी दोनों साइड से उससे, दूसरी टाइम में डोरा चला के।
किसान मित्रों, आपके पास एक बारदान हो या कुछ कट्टा वगैरह हो तो इस तरह से आप उसे बांध लीजिए हमारे डोरे में। और जब हम हमारे इसमें मक्का में जब खरपतवार नियंत्रण करते हैं तो उस समय पे हमारा खरपतवार नियंत्रण भी हो जाएगा। और अब इस तरह से अगर जो यहाँ पर एक पल्ली बांध लेते हैं तो उससे उसमें गार चढ़ जाएगी, कहने का मतलब उसके ऊपर मिट्टी दोनों साइड से चढ़ जाएगी और बीच में पूरी एक गढ़ बन जाएगी, जिससे आप पानी की नाल बन जाती है, वो आसानी से आप पानी भी चला सकते हो उसमें। तो एक, एक काम में दो काम हो जाएंगे मतलब ये।
तो किसान मित्रों, यहाँ पर हम सिंचाई पद्धति की बात कर लेते हैं। तो अब देख सकते हैं इस प्रकार से हम सादी सिंचाई पद्धति भी कर सकते हैं और बारिश के दिन इसमें हमें ना के बरोबर सिंचाई पद्धति करनी होती है। और इसमें आप स्प्रिंकलर लगा सकते हो, वो मात्र डेढ़ माह तक रहेगी, उसके पश्चात स्प्रिंकलर हमारे काम नहीं करेंगे। यहाँ पर हम ड्रिप के द्वारा भी इसमें सिंचाई कर सकते हैं गर्मी के दिनों में।
अब हम बीज वेराइटी की बात कर लेते हैं। तो जो ज़्यादा पानी वाले एरिया होते हैं वहाँ पे हमें लगाना है बीज पाइनियर चौंतीस जीरो एक, सिजेंटा की एन के तीस प्लस और सी पी तीन सौ तैंतीस और हाईटेक की इक्यावन जीरो छः। अब यहाँ पर कम पानी वाली जो जगह होती है, मतलब कि जहाँ पानी कम आता है, कम गिरता है, उस जगह पे आप सिजेंटा एन के तीस, पाइनियर तैंतीस जीरो दो, मोसेंटो की इक्यासी चौवालीस और तानिया की ग्यारह जीरो सात, ये वेराइटियाँ हैं। हमने जो आपको ये सारी वेराइटी बताई है, सारी बेस्ट से बेस्ट वेराइटियाँ हैं। हमने सभी कुछ किसान मित्रों से यहाँ वहाँ से चर्चा करके आप सभी के लिए लेके आए हैं ये वेराइटियाँ। अब यहाँ पे जो हमें इसमें रोकथाम करनी बीमारी की, कि जब हमारी फसल बड़ी हो रही है तो उसमें इल्ली की समस्या बहुत ज़्यादा आती है, तो उसे रोकथाम के लिए मैं, मैं आपको एक ही सजेशन देना चाहूँगा, बिल्कुल ही बहुत कम खर्चे वाला है, डिटर्जेंट या सोडा, कपड़े धोने का सोडा।
जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इस प्रकार कुछ इल्ली लगेगी आपकी मक्की में, तो उसे हमें इससे कंट्रोल करना है सर्फ से।
हमें प्रति पंप 35 ग्राम से पचास पचास ग्राम प्रति पंप लेना है उसे। अगर जो वो नहीं लेते हो तो एक आप बाल्टी में ले लीजिए, घोल लीजिए और डब्बा ले लीजिए और हर जो हमारी मक्का होती है उसकी नाल में डाल दीजिए। उससे क्या होगा, कम से कम 10 दिन या 15 दिन के आसपास हमारा रिजल्ट उसका बना रहेगा और इल्लियाँ पूरी साफ़ रहेगी। अगर जो आप ये नहीं करते हो तो फिर तो आपको बहुत सारी दवाइयाँ मार्केट में मिल जाएगी इल्लियों के रोकथाम के लिए, पर सबसे अच्छा और सबसे उचित कारगर उपाय डिटर्जेंट ही है। यहाँ पे हम अब मक्का में किस प्रकार खाद देना है और किन किन समय पे खाद देना है मैं आपको बताऊंगा। जब हमारी फसल है ये कम से कम छः इंची या सात इंची की हो जाएगी, जब हमें पहली बार इसमें यूरिया का डोज देना है। डोज का मतलब हो गया कि उसके गोड़ गोड़ में जगह जगह यूरिया रखना है। प्रति बीघा यूरिया हमें कम से कम 20 किलो से 25 किलो लेना है और इसमें छः पाँच बार, कम से कम पाँच बार यूरिया पूरे समय में लगेगा हमारी फसल में। और जब इसमें भुट्टा आने लग जाएगा उस समय पे ख़ास तौर पर जब भुट्टे आने की शुरुआत आ जाएगी तब हमें इसमें डीएपी और यूरिया दोनों मिक्स करके डालना है। डीएपी से क्या होगा, भुट्टा हमारा ठोस आएगा और दाने अच्छे मजबूत रहेंगे, जिससे वजन ज़्यादा बढ़ेगा हमारी मक्का में। अब मैं हम यहाँ पे लागत बताऊंगा। इसमें जो अब हम बो रहे हैं प्रति बीघा इसका लागत है साढ़े तीन हज़ार से चार हज़ार रुपये। इसमें बुआई वुआई अगर हमारे हके जोताई भी आ जाती है इस पैसों में। और जब हम इसे पका के निकालेंगे तो इसमें उत्पादन हमें कम से कम चौदह कुंटल से ले जाके सत्रह अठारह कुंटल तक मिल जाएगा। सुखा के निकाल रहे हैं तब की बात है। और हरी जब आप बेचना चाहते हो तो उस समय पे आपका क्या रेट चल रहा है मार्केट से और कैसे कितने कितने भुटने लगे अपने खेत में, उस हिसाब से इसका पैसा मिल जाएगा हमें।
ये जो हमारी फसल है चार माह में बनकर तैयार हो जाती है और इसका जो हमें प्रॉफिट मिलेगा कम से कम पच्चीस हज़ार के आसपास प्रति बीघा इसमें मिल जाएगा पैसा हमें।